कोरोना महामारी पूरे विश्व में फैल चुकी है। भारत में भी कई मामले इसके सामने आ रहे हैं और लगातार आंकड़े जो हैं बढ़ते चले जा रहे हैं। इसलिए स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से एक ऐसा ऐप यहाँ पर लॉन्च किया गया है ताकि हर एक इंसान जो अपने घरों पर बैठा है वो अपने आप को देख सके, क्वारंटाइन यहाँ पर कर सके और कुछ ऐसे सवाल हैं जिसके जरिए वो जान सकता है कि कितनी पॉसिबिलिटी उन इंसानों में हो सकती है, उस शख्स में हो सकती है कोरोना वायरस को लेकर। तो आरोग्य सेतु ये ऐप है और इस ऐप को लेकर हम आपको जानकारी देंगे और बताएंगे कि कैसे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसके साथ ही किस तरह के सवाल इसमें सामने आते हैं जिनके जरिए आप ये जान सकते हैं कि कितना रिस्क, कितनी पॉसिबिलिटी आपकी है कोरोना वायरस से कि आप संक्रमित हो सकते हैं। तो चलिए पहले इस ऐप को हम डाउनलोड कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कैसे कैसे इसका प्रोसेस जो है वो यहाँ पर आगे आता है। तो सबसे पहले प्ले स्टोर को खोलते हैं, किसी भी एंड्रॉयड फोन से, आईफोन फोन से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले हम आरोग्य ऐप को यहाँ पर डाउनलोड करेंगे, आरोग्य सेतु ऐप। जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहले ऑप्शन में यहाँ पर आरोग्य सेतु का ही आ रहा है, तो इसे हम टिक करेंगे। उसके बाद इसे अब हम इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद ब्लूटूथ और लोकेशन को स्विच ऑन करना है, तो हम यहाँ पर अपने ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं। लोकेशन हमारा पहले से ही यहाँ पर ऑन है। इसके बाद अपनी लोकेशन शेयरिंग को ऑलवेज पर सेट करना होगा आपको, तभी आपको लगातार इससे जो कनेक्टिंग न्यूज़ है, जो अपडेट्स है वो यहाँ पर मिलती रहेगी। आगे बढ़ेंगे, रजिस्टर हमें भी अब यहाँ पर करना होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अब हम रजिस्टर इसमें करेंगे और ये तमाम जो सेवाएं हैं, जो सर्विस है और जो गोपनीयता की शर्तें हैं उनको यहाँ पर किया जाएगा। मोबाइल लोकेशन को लेकर यहाँ पर जानकारी दी गई है, ब्लूटूथ और डाटा शेयरिंग जो आपको हमेशा ही यहाँ पर ओपन अपनी रखनी होगी। सहमत हूं का मैं यहाँ पर एक बटन दबा देती हूँ, तो अलाउ मुझे करना होगा यहाँ पर और इसके बाद मैं अपना फोन नंबर यहाँ पर डाल लेती हूँ। तो अपना फोन नंबर डालने के बाद अब मैं इसे सबमिट करूंगी और इसके बाद मुझे एक ओटीपी यहाँ पर मिलेगा। तो ओटीपी आ गया है nine seven double eight six nine, ये ओटीपी नंबर है। अब इससे हम सबमिट करेंगे और इसके बाद आप देख सकते हैं कि और जो जानकारियां हैं और जो डिटेल्स है वो ये आपसे यहाँ पर मांगेगा। तो यहाँ पर मैं और अपनी डिटेल्स डालूंगी, अपना नाम यहाँ पर मैं डालूंगी। इसके साथ ही और भी कई जो जानकारियां हैं वो भी ये ऐप आपसे आगे मांगेगा। तो नाम डालने के बाद ये आपसे आपकी एज पूछेगा, फिर व्यवसाय, और ये ऑप्शंस यहाँ पर दिए हुए हैं कि किस व्यवसाय से आप जुड़े हुए हैं, जिसमें इसमें हम देख पा रहे हैं कौन-कौन से व्यवसाय हैं। तो इसमें से हमारा व्यवसाय इसमें अभी नहीं है तो हम इसमें इनमें से कोई भी नहीं करेंगे। और ये जानकारी आपसे ये भी पूछ रहा है कि पिछले 30 दिनों में किन देशों का भ्रमण आपने किया। जैसा कि मैंने अभी यहाँ पर कहीं भ्रमण नहीं किया है। डिटेल्स भी आप देखना चाहेंगे तो कई ऑप्शंस यहाँ पर आ रहे हैं, चाइना, यूएसए, स्पेन, जर्मनी, तो इनमें से किसी में नहीं किया तो हम नन को यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो ये नन करने के बाद आपने देखा कि एक और सवाल यहाँ पर हमारे सामने आया है कि ज़रूरत के समय स्वयं सेवा में रुचि आपकी है कि आप वॉलंटियर्स बनने के इच्छुक हैं, तो इसमें हम हाँ का ऑप्शन कर देंगे। वहीं सबमिशन की पुष्टि करें, आप सबमिट करें इसको कि आपने सब जो डिटेल्स दिए हैं वो सही हैं, तो इसे अब हमने सबमिट कर दिया है। और क्या आप अच्छा महसूस कर रहे हैं, ये आपकी अभी की फीलिंग को पूछ रहा है, क्या आपको किस तरह की दिक्कत का सामना तो नहीं करना पड़ा पड़ रहा है, तो ऐसे में हम यहाँ पर करेंगे नहीं, हम स्वस्थ हैं। और इसके बाद बाद कुछ और जानकारी, कृपया ध्यान दें कि इस कॉल से दी गई जानकारी का उपयोग वर्तमान स्वास्थ्य संकट की निगरानी और प्रबंधन और कोविड 19 के विरुद्ध अनुसंधान के लिए किया जाएगा। क्या आप नीचे लिखे हुए लक्षणों में से किसी का अनुभव कर रहे हैं? खांसी अगर आपको है, बुखार आपको है, सांस लेने में दिक्कत है, या इनमें से कोई भी नहीं है, तो हमें कोई भी शिकायत नहीं है, तो इसमें हम इनमें से कोई भी नहीं करेंगे। इसके बाद आपसे पूछा गया है कि आपको कभी नीचे लिखे हुए रोग में से कुछ भी कभी हुआ है, तो इसमें तमाम तरीके के दिए गए हैं, मधुमेह है और हाइपरटेंशन, फेफड़ों की बीमारी, दिल की बीमारी, इनसे जुड़ी अगर कोई दिक्कतें हैं तो उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। हम यहाँ पर इनमें से कोई भी नहीं करेंगे। और इसमें पूछा है क्या क्या आपने पिछले चौदह दिनों में कोई विदेश यात्रा की है? नहीं। इसके बाद नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा आपके लिए लागू होता है, ये पूछा जा रहा है। हाल ही में किसी कोविड 19 पॉजिटिव व्यक्ति से मिलना हुआ है या ऐसे किसी व्यक्ति के साथ रहा हूं, मैं एक स्वास्थ्य कर्मचारी हूं और मैंने सुरक्षात्मक गियर के बिना एक कोविड 19 पुष्ट मामले की जानकारी की है, तो इनमें से हमारे आ, सामने कोई भी नहीं है, तो इसमें हम नहीं करेंगे। और अब हमें एक यहाँ पर आया है कि जिससे आप रोज सेल्फ अपने आप को असिस्ट कर सकते हैं, तो पूरा दिखाया गया है कि आपका संक्रमण का जोखिम कम है, आप सेफ हैं और हम अनुशंसा करते हैं कि आप नोवल कोरोना वायरस के संपर्क में किसी भी अवसर से बचने के लिए घर पर रहें। तो घर पर रहने की अपील यहाँ पर भी की गई है। आगे आप देख सकते हैं कि हमें एक कह सकते हैं सर्टिफिकेट के तौर पर यहाँ पर मिल गया है कि हम सेफ हैं, जो जो जानकारी हमने दी वो यहाँ पर सेफ है। और रिकमेंड की गई हैं चीजें कि आपको सोशल डिस्टेंस बनाकर रखना है, सेल्फ असेसमेंट टेस्ट आपको हमेशा करना है, इसके साथ ही check app regularly for updates. App से, इस ऐप से रिलेटेड आपको जो अपडेट्स है, कोरोना वायरस से रिलेटेड जो अपडेट्स है वो आपको रोज मिलती रहेंगी। तो ये आरोग्य सेतु ऐप है, हेल्प करेगा आपको कि आप खुद आपको देख सकें और पॉसिबिलिटीज को चेक कर पाएं और इस कोरोना वायरस से बच पाएं। तो घर पर रहेगी, यही अपील आपसे R9TV भी करता है।